अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे हैं मेरे प्यारे भाइयों, खैरियत से हैं आप लोग? आप मेरे चेहरे पे मुस्कान देख सकते हैं। वीडियो में बने रहिएगा लास्ट तक। सबसे पहले मैं आपको बोल दूं कि न्यू अनाउंसमेंट आ चुका है इंडिया से सऊदी अरब की एयर बबल्स की फ़्लाइट्स का, जी डायरेक्ट फ़्लाइट्स का एयर बबल्स के थ्रू। और सऊदी की कुछ न्यूज़ के बारे में शेयर करूंगा, कोरोना की अपडेट, कोरोना के केस सऊदी अरब में बढ़ गए हैं, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। और नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे चैनल को लाइक कीजिए और comment कर दीजिए, क्योंकि न्यूज़ आज अच्छी आई है। लगभग 21 महीने के बाद फ़्लाइट्स इंडिया की शुरू हो जाएगी सऊदी अरब की। शुरू तो थी लेकिन पूरा पेपर वर्क के जो बोलते हैं ना एक ऑथेंटिक हो जाए कि भाई एयर बबल्स की फ़्लाइट चालू हो चुकी है, चालू हो चुकी है, लेकिन फ़्लाइट इस तरीके से चालू नहीं थी। आपको पता है कि इंडिया से फ़्लाइट जो भी जा रही थी, या तो जिन्होंने वैक्सीन लगा रखा था वो लोग जा रहे थे, या नॉर्मल तरीके से भी फ़्लाइट्स अगर हम देखें तो जा नहीं रही थी। लेकिन अभी एयर बबल्स का अनाउंसमेंट आने से आपको मैं फ़ोटो शेयर कर रहा हूं। तो इंडियन एम्बेसी सऊदी अरबिया, जो कि अपनी इंडिया की एम्बेसी है सऊदी अरब में, उन्होंने ट्वीट करके शेयर किया है आठ बज के पाँच मिनट पे चौबीस दिसंबर को। और कुछ देर के बाद मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ, शायद आप ये नौ साढ़े नौ बजे वीडियो देख रहे होंगे इंडिया के टाइम से। तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे लिखा हुआ है एम्बेसी अनाउंस कर रही है एयर बबल्स अरेंजमेंट का between India to Saudi Arabia. तो एक जनवरी से ये चालू हो जाएगा। डायरेक्ट इंडिया से एयर बबल्स की फ़्लाइट्स लेकर के आप सऊदी अरब आ सकेंगे, लेकिन जो नियम कानून हैं वो वैसे ही रहेंगे। उन्होंने एक सर्कुलर भी लिखा है नीचे में, देख रहे हो civil aviation dot G O V dot I N करके। आप ये लिंक आप जब खोलेंगे तो यहाँ पर पूरा लिस्ट आ जाएगा कि किन किन देशों से इंडिया वाले एयर बबल्स के तहत फ़्लाइट्स चला रहे हैं। जैसा कि मैंने कहा था कि इंडिया की गवर्नमेंट बातचीत कर रही है और एयर बबल्स का अभी भी अनाउंसमेंट क्लियर नहीं हो पाया, फाइनली आज हो गया। तो इन्होंने यहाँ पर ये भी ऐड कर दिया, आपको मैं हिंदी में शेयर कर रहा हूँ। तो देखो 25 नंबर जाके आप ये लिंक क्लिक करोगे तो 25 नंबर में आके सऊदी अरब आएगा। तो यहाँ पर पूरा प्रॉपर लिखा हुआ है कि भारत से सऊदी अरब हवाई जहाज़ एयर बबल्स के तहत चलने की व्यवस्था हो चुकी है। और भारत से सऊदी अरब जो जाते हैं, जैसे मान लो मैं सऊदी अरब नागरिक हूँ या निवासी हूँ, द्वितीय कोई भी भारतीय नागरिक या नेपाल या भूटान का नागरिक जिसके पास सऊदी अरब का वैध वीज़ा है और केवल सऊदी अरब के लिए यहाँ से मतलब इंडिया से सफ़र करना चाहता है वाया एयर बबल होकर के, तो वो जा सकता है अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपको थोड़ा सा और बात याद दिला दूँ, तो फ़्लाइट्स चालू हो गई डायरेक्ट, और जो भी लोग नया वीज़ा लेके जाएंगे उनको सऊदी में पाँच दिन क्वारंटाइन करना होगा, ठीक है। प्रोसीजर आपका वही है, फॉर्म भर के आना है आपको, अराइवल फॉर्म जो आपको मैंने पहले बता रखा है, ठीक है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और एक चीज़, जो भी लोग सऊदी में दवा लगा रखे वो तो डायरेक्ट जाएंगे, सीधा घर चले जाएंगे। जिन्होंने कोवैक्सीन लगाई वो भी सऊदी अरब जा सकेंगे, उनको भी क्वारंटाइन करना होगा। याद रहे जो नया वीज़ा पे जाएंगे उनको क्वारंटाइन करना ही होगा, ये ध्यान रखिएगा। ये नहीं कि एयर बबल्स की फ़्लाइट चालू हो गई, असली में अब जाके अनाउंसमेंट आ गया कि एयर बबल्स के तहत इंडिया से सऊदी अरब फ़्लाइट्स जा रही है, वो भी एक जनवरी से, एक जनवरी से ये जाना शुरू हो जाएगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली 21 महीने के बाद इंडियन एम्बेसी को ट्वीट करके, किसको कितने सारे लोगों को ट्वीट करके, वीडियो बना के, कितना सारा सब कुछ बोलने के बाद भी ये लोगों ने न सुना नहीं, ये अपने लोगों के मन के मर्जी की बात नहीं की है, लेकिन इन्होंने खुद से डिसीजन लेकर के अल्हम्दुलिल्लाह 21 महीने के बाद फ़्लाइट्स का अपडेट दे दिया एयर बबल्स का। आप लोग क्या comment करना चाहोगे, comment ज़रूर कीजिएगा। कहीं से भी आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, किसी भी देश से मेरी वीडियो देख रहे हैं कि फ़्लाइट्स ना खुलने के कारण आप सऊदी अरब ना आ सकें और किसी और देश चले गए, आपका इकामा वीज़ा ख़त्म हो गया, फ़्लाइट्स ना खुलने के कारण आप बहुत सारे प्रॉब्लम में आ गए, तो इकामा वीज़ा से रिलेटेड जो भी भाई का इकामा वीज़ा एक्सटेंड अभी नहीं हुआ है, शायद आजकल में एक्सटेंड हो जाए तो आप लोग आ सकते हैं। जिनका एक्सटेंड नहीं हुआ है, आप अपने कंपनी वालों को बोलिए कि मैं खुद अपना पैसा पे कर दूंगा, प्लीज़ एक्सटेंड कर दीजिए, या कंपनी वाले को हो या आपके कफ़ील को हो, वो अगर वापस आपको नहीं बुलाना चाहते, मतलब कि इसीलिए वो एक्सटेंड नहीं कर रहे होंगे। जिनका फ्री में एक्सटेंड नहीं हो रहा है वो अपने कंपनी या कफ़ील से ही हेल्प ले सकते हैं, बाकी किसी से भी हेल्प नहीं ले सकते हैं आप, ठीक है। अब बात करते हैं सऊदी अरब की कुछ अपडेट जो कि आपके लिए बेहद ज़रूरी है, और आपको मैं आज की कोरोना की रिपोर्ट शेयर करूं तो आज है 24 दिसंबर। एक अच्छी न्यूज़ है तो एक बुरी न्यूज़ तो नहीं बोलेंगे, लेकिन आपको बस इशारा काफ़ी है। तो आज की फ़ोटो मैं आपको शेयर कर रहा हूँ कोरोना की, तो आज 332 केस सऊदी अरब में कोरोना के हैं या ओमिक्रोन के, ये अलग चीज़ है, लेकिन इन्होंने मिक्स कर दिया है, निकले हैं। और जहां की 20, 22, 32 केस निकलते थे सऊदी अरब में, आज 332 केस हो चुके हैं। और ये सब मेन आपको पता है क्यों हुआ है, इवेंट के कारण। और अभी भी 31 जनवरी का एक इवेंट कैंसिल अब तक हुआ नहीं है सऊदी अरब का, ठीक है। तो आप लोग क्या बोलना चाहोगे, ये बढ़ ही रहा है, कल अगर 500 हो गया तो कुछ भी डिसीजन आ जाए, ठीक है, कोई गारंटी नहीं है। मैं भी अगर कुछ बोल दूं, मेरी बात चेंज हो जाए, अभी वीडियो देख रहे हो ये बात चेंज हो जाए, तो कोई गारंटी नहीं है। फ़िलहाल जो भी हमारे भाई दुबई में हैं, आप लोग अल्लाह से दुआ कीजिए कि केस ना बढ़े। और सऊदी अरब तो फ़िलहाल अभी बैन वगैरह नहीं करेगा, इतना तो पता है। और कल भी मैंने आपको बोल दिया था कि बूस्टर डोज ले लेने वाले को तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो लोग अभी क्वारंटाइन में हैं उनको डर बना हुआ है क्योंकि केस हाई हो चुके हैं। और यहाँ तक कि बहुत सारे देशों ने फ़्लाइट्स पर बैन लगा दिया है। बहुत सारे देशों में अब कुवैत, कतर, ओमान, सब ने कई सारे रेस्ट्रिक्शन लगा दी हैं फ़्लाइट्स पे कि आप ट्रैवल नहीं कर सकते। बहुत सारे नियमों को चेंज किया गया है। तो एहतियात बरत लीजिएगा आप लोग। और अपने इंडिया से एक और अपडेट है, जो कि लोग सऊदी अरब या किसी भी देश से ट्रैवल करते हैं आ करके, तो उनके लिए ख़ास है, जो कि आपको जानना ज़रूरी है। सबसे पहले मैं आपको एक फ़ोटो शेयर करना चाहूँगा, ध्यान से देखिए। इंडिया में लगभग लगभग जगहों पर रात में लॉकडाउन लगा दिया गया है। यूपी में, मध्य प्रदेश में, दिल्ली में। दिल्ली का अनाउंसमेंट मैंने सुना नहीं है, लेकिन हो सकता है। और आपको है हरियाणा में सभी जगह पे, लगभग लगभग सभी जगह पर नाइट कर्फ्यू लगा दिया गया। रात के 11 बजे से सुबह के 5 बजे तक लोगों को अब आदत हो जाएगी, क्योंकि इंडिया में ओमिक्रॉन के केस तीन सौ अंठावन हो चुके हैं। जी, 358 हो चुके हैं इसको लेकर के। और आपको यूपी में कोर्ट से, हाई कोर्ट की तरफ से बोला गया कि इलेक्शन के टाइम पे जो भी हो रहा है इन सबको अभी इलेक्शन को रद्द कर दिया जाए, कोई भी रैली वगैरह ना किया जाए। मोदी जी से आग्रह है, लेकिन देखो इस पर क्या अमल होता है। और मैंने कल कहा था आपको कि मोदी जी ने नई आ, मीटिंग बैठाई है आ, नई रेस्ट्रिक्शन के लेकर के, ये ओमिक्रॉन को लेकर के। तो ये सब जो अभी मैं आपको बता रहा हूँ, लॉकडाउन रात में ये सब चीज़ें यो इन्हीं का डिसाइडेड किया हुआ है। जो भी लोग बाहर से आ रहे हैं सऊदी अरब से या कहीं से भी किसी भी जगह से इंडिया में आ रहे हैं, तो फोटो मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। सरकार के दिशा निर्देशों के अनुसार आगमन पर सभी यात्रियों की थर्मल स्क्रीनिंग होगी। जैसे कि आपको पता है कि आने के बाद थर्मल स्क्रीनिंग होती है। और आप अगर किसी भी देश से इंडिया में आते हैं तो आपको आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड करके रखना है, सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भर के आना है, आपका पीसीआर करा करके आप आते ही हो। कोरोना के टाइम का आप मास्क वगैरह लगा करके रखें, एहतियात बरत करके रखें, दूरी बना करके रखें, ये सब जरूरी है। इसके साथ साथ इन्होंने एक और चीज़ नई जोड़ दी है अभी के टाइम पे, कोविड नाइन्टीन मामलों में तेजी वाले राज्यों से आने वाले यात्रियों की रैंडम सैंपल की जाएगी। जैसे मान लो कि कोई ऐसे देश से आता है जहां से कोरोना, ये ओमिक्रॉन ज़्यादा फैल रहा है, ओमिक्रॉन वायरस, नया वाला वायरस, तो वहाँ से आने वाले लोगों को बहुत ही ज़्यादा चेक किया जाएगा, उनका सैंपल लिया जाएगा और उनको एयरपोर्ट से बाहर जाने के लिए बता दिया जाएगा। अगर उनको लगा जस्ट now के टाइम पे ही, सैंपल के टाइम पे कि आपको कुछ लक्षण हैं, तो आपको 10 दिन के लिए क्वारंटाइन भी किया जा सकता है, या आपके घर में भी क्वारंटाइन हो सकता है और क्वारंटाइन केंद्र में भी क्वारंटाइन किया जा सकता है आपको, समझ गए, या आपको हॉस्पिटल में भी क्वारंटाइन किया जा सकता है अगर आपके अंदर लगा कुछ ऐसा। ये ऐड किए। इसके साथ साथ यहाँ पर बहुत सारे चीज़ें लिखे हैं, मैं आपको शॉर्ट में बता दूं कि अभी आप इंडिया आ रहे हैं तो हालात देखते हुए आइए, क्योंकि नाइट कर्फ्यू लगना शुरू हो चुका है और 25 दिसंबर से ये नाइट कर्फ्यू जितनी भी जगह पर है 25 दिसंबर से ये लगना शुरू हो जाएगा। अभी भी शायद मैं बोल रहा हूँ, शायद और कहीं जगह और ऐड हो जाए नया, ये अभी कोई पता नहीं है, लेकिन जो रिपोर्ट थी मैंने आपको यहाँ बता दी। ये थी कुछ आज की न्यूज़ इंडिया की और सऊदी अरब की।
एक न्यूज़ सुन के तो मुझे बहुत अच्छा लगा, इंडिया से सऊदी अरब की एयर बबल्स की फ़्लाइट्स फाइनली फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि चलो फ़्लाइट्स तो चल रही थी लेकिन पूरा क्लियर नहीं था बंदा, लेकिन अब जा सकते हो, अब कोई दिक्कत नहीं है। नया वीज़ा वाले तो जा ही रहे थे, अब एक ये हो गया कि भाई फाइनल रास्ता खुल गया है। ज़्यादा दोस्तों को शेयर कीजिए, ध्यान से ट्रैवल करने से पहले इंडिया का हालात जान लीजिए, तभी आप इंडिया में ट्रैवल कीजिएगा, क्योंकि लॉकडाउन 3.0 बिगिन हो चुका है। चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, फेसबुक का हमारे वीडियो देखे तो हमारे पेज को लाइक कर दीजिए और पेज को फॉलो कर दीजिए। वीडियो को इतना शेयर कीजिए कि मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं पड़े। दुआ में याद रखिएगा। और मेरा आज का वीडियो कैसा था एक comment जरूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। लास्ट बात, मोदी जी को बोला गया है रैली नहीं करने के लिए, लेकिन देखा जाए आपकी क्या राय है, मोदी जी रैली करेंगे इलेक्शन के लिए या नहीं करेंगे, comment कीजिएगा।